नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए यहाँ पे समांतर रेखाओं के बीच में यहाँ पे बनने वाले जो कोण हैं उन पे आधारित एक प्रश्न को हल कर लें। और प्रश्न दिया गया है कि दी गई आकृति में x और y के मान ज्ञात कीजिए और फिर दर्शाइए कि a, b, c, d के समांतर है। तो सबसे पहली बात तो हमें x और y का मान ज्ञात करना है और उस बात को ज्ञात करने के लिए हम इनके समांतर होने का जो गुणधर्म है वो प्रयोग नहीं कर सकते। तो कैसे आप x और y का मान निकालेंगे? आप सिर्फ और सिर्फ इनके यहाँ पे प्रतिच्छेद बिंदु पे ही ध्यान दे करके ये बात सिद्ध करेंगे। मतलब x का मान आप निकालिए P बिंदु पे ध्यान देके, तो आप लिखेंगे बिंदु P पे, बिंदु P पे आप क्या देख सकते हैं कि जो कोण 50 है और x है, ये दोनों एक रैखिक कोण युग्म बना रहे हैं और इसलिए ये संपूरक होंगे। और इस प्रकार से x का मान आ जाएगा 180 डिग्री माइनस 50 जो कि 130 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, अब आपको y का मान भी इसी तरह से निकालना है और आप निकाल लेंगे y का मान बिंदु Q पर। और Q बिंदु पर आप देख सकते हैं कि y और 130 डिग्री आपस में कैसे हैं, ये हैं शीर्षाभिमुख कोण, है ना। शीर्षाभिमुख कोण क्या होते हैं, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, मतलब एक वर्टेक्स पे ऑपोजिट एंगल, और ये बराबर होते हैं प्रतिच्छेदी रेखाओं में, हमने देखा है। तो इस तरह से आपको x का मान भी 130 डिग्री मिल गया। इसको हम एक कथन एक कह लें और इसको एक कथन दो कह लें। तो अब हम ये लिख सकते हैं कि एक और दो से X और Y दोनों का मान 130 डिग्री हो गया। और इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि ए बी और सी डी के मध्य जो अंता एकांतर कोण है वो बराबर हो गए, है ना। देखिए x और y की जो यहाँ पे स्थिति है इसको देख के आप कह रहे हैं ना कि x और y जो हैं ए बी और सी डी के बीच के अंता एकांतर कोण हैं और वो दोनों कोण बराबर हो गए। इससे हमें क्या सिद्ध हो गया कि ए बी और सी डी यहाँ पे परस्पर समांतर हैं। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि मैंने x और y का मान निकालने के लिए एक इनके एकांतर होने वाला गुणधर्म इस्तेमाल नहीं किया है। X का मैंने मान अलग निकाला, y का मान मैंने अलग निकाला और ये देखा कि ये दोनों मान बराबर हैं और क्योंकि ये मान बराबर हैं और ये एकांतर कोण हैं तो बराबर एकांतर कोण तभी होते हैं जब ये दोनों रेखाएं समांतर होंगी। इसके पश्चात दूसरा प्रश्न हमको कुछ इस प्रकार से दिया गया है कि यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि संगत कोणों के एक युग्म के समद्विभाजक परस्पर समांतर हों तो सिद्ध कीजिए कि दोनों रेखाएं भी परस्पर समांतर होती हैं। दोबारा एक बार इस प्रश्न को थोड़ी धीमी गति से पढ़ते हुए समझ करके आकृति बनाते हुए देखते हैं। यदि एक तिर्यक रेखाएं दो रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो दो रेखाएं हैं और इनको एक तिर्यक रेखा जो है वो प्रतिच्छेद कर रही है और इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि संगत कोणों के युग्म के समद्विभाजक। तो पहली बात तो संगत कोण कौन कौन सा ले लें, ये वाला संगत कोण ले लेते हैं और ये वाला संगत कोण ले लेते हैं और इनके समद्विभाजक यानी कि एंगुलर बाइसेक्टर, तो वो रेखा जो कि इन दोनों ही कोणों को दो बराबर भागों में बांट दे। मतलब अगर इसका पूरा मान दो एक्स है तो अब ये एक्स और ये एक्स हो गया और इसका पूरा मान दो वाई है तो ये वाई और ये वाई हो गया। तो सिद्ध कीजिए कि दोनों रेखाएं भी परस्पर समांतर होंगी। तो अभी ये बता दिया गया है कि ये रेखाएं और ये रेखाएं आपस में समांतर हैं। थोड़ी सुविधा के लिए आइए इनको नाम दे लें, तो ये L1 कह लेते हैं, ये L2 कह लेते हैं, ये तिर्यक रेखा को T1 कह लेते हैं और ये B1 और B2 कह लेते हैं, जो कि हमारे पास समद्विभाजक रेखाएं हैं। अब चूंकि B1 और B2 आपस में समांतर हैं तो आप यहाँ पे एक बात ये देख सकते हैं कि अगर मैं इस तरह से आपको चित्र बना के दिखा दूं तो T1 जो है वो B1 और B2 के लिए भी एक तिर्यक रेखा है और ये बताया गया है कि ये समांतर हैं। तो समांतर होने की वजह से आप ये देख पाएंगे कि इनके लिए जो संगत कोण है, मतलब संगत कोण ये वाला और ये वाला, है ना, ये दोनों बराबर हो जाएँगे। तो अब हम क्या लिख लेते हैं कि चूँकि चूँकि B1 और B2 समांतर हैं, इसलिए x बराबर y होगा, क्योंकि ये संगत कोण बना रहे हैं। और संगत कोण किसके बीच में? दो समांतर रेखाओं के बीच में। अब अगर हम इसी रैखिक समीकरण को दो से दोनों तरफ़ गुणा कर दें तो दो एक्स और दो वाई बराबर हो जाएगा। परंतु दो एक्स और दो वाई अगर आप प्रश्न में देखें तो क्या है? दो एक्स और दो वाई हैं संगत कोण कौन सी रेखाओं के बीच में? L1 और L2 के बीच में। तो L1 और L2 के बीच के संगत कोण हमने बराबर सिद्ध कर दिए, तो इससे ये आशय हुआ कि ये दोनों रेखाएँ जो हैं वो समांतर हो जाएँगी। ठीक है, तो हमने यहाँ पे क्या किया कि दो संगत कोणों को बराबर सिद्ध कर दिया, एक संगत कोण का युग्म जो है वो बराबर सिद्ध कर दिया। इससे हमें ये पता चल।